नमस्कार, मैं हूं Shelly Maheshwari Gupta. इस सप्ताह आपका भविष्यफल कैसे रहने वाला है, यानी कि 26 नवंबर से 2 दिसंबर तक आपका सप्ताह क्या रंग लाएगा, ये जानिए ज्योतिष मेरे साथ, यानी कि आपका ज्योतिष के अनुसार, राशियों के अनुसार आपका ये सप्ताह कैसे जाने वाला है, मैं आपको अभी बताती हूँ। तो शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ। इस सप्ताह के दो दिनों में और या फिर इस सप्ताह में आप उच्च शिक्षा की ओर काफी रुचि रखेंगे और आपको काफी बढ़त भी मिलेगी। विदेश यात्रा के योग भी बन रहे हैं और साथ ही साथ एक बड़ी सफलता भी आपके हाथ आएगी, स्पेशली शिक्षा के केंद्र में। साथ ही घर परिवार में काफी प्रेम और विश्वास बना रहेगा, यानी कि इस सप्ताह अच्छा तालमेल बना रहेगा अपने परिवार वालों के साथ। और साथ ही व्यापार में भी काफी लाभ आपको मिल सकता है, स्पेशली सप्ताह के दो तीन दिनों के अंदर। और कोई नए व्यापार करने की भी आप सोच रखेंगे। साथ ही धार्मिक कार्यों में भी आपकी काफी रुचि बढ़ने वाली है, पर आपको अपने स्वास्थ्य का काफी ख्याल रखना होगा। रक्त विकार होने के काफी चांसेस हैं या फिर सांस फूलने के भी काफी चांसेस हैं, यानी कि आप घुटन सी भी काफी महसूस करेंगे। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि आप हल्का फुल्का व्यंजन ही खाएं और पानी ज्यादा पिएं। सप्ताह के अंतिम दिनों में प्रेम संबंधों में कुछ तालमेल नहीं बैठ पाएगा, यानी कुछ गड़बड़ी आ सकती है और आपके प्रेमी आपसे रूठ सकते हैं या पत्नी रूठ सकती है, पति रूठ सकते हैं। तो जरा सामंजस्य बना के चलिए, क्योंकि शांति बहुत ज़रूरी होती है और प्रेम भी बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए इस सप्ताह आपको काफ़ी पेशेंस रखना पड़ेगा, स्पेशली अंतिम दिनों में। पर नौकरी के क्षेत्र में काफ़ी आपको लाभ मिलेगा, यानी कि अच्छा प्रमोशन होने के भी चांसेस हैं आपके और काफ़ी लाभप्रद जाएगा। अगर व्यापारी हैं तो उनका समय काफ़ी लाभप्रद दिखा रहा है, स्पेशली इस सप्ताह। और साथ ही आपके घर में गेस्ट और विजिटर्स आने के काफ़ी चांसेस लग रहे हैं, स्पेशली सप्ताह के अंतिम दिनों में। इस सप्ताह मेष राशि वालों के लिए लकी कलर आ रहा है ब्लू। और अब हम देखते हैं कि आपका सजेशन कार्ड, यानी कि जो एंजल कार्ड्स मैंने यहाँ बिछा रखे हैं, आपके लिए क्या कहते हैं एंजल कार्ड्स, आपको क्या सजेशन देते हैं। तो हम निकालते हैं आपका सजेशन कार्ड। ये है मेष राशि का एक्सप्लोर your options. जैसे कि मैंने आपसे बोला है कि उच्च शिक्षा के केंद्र में या क्षेत्र में और स्पेशली व्यापार आपके लिए लाभप्रद रहेगा इस सप्ताह।
और अब हम बात करने वाले हैं वृषभ राशि वालों की। ये सप्ताह उनके लिए क्या रंग लाया है, जरा देखते हैं। इस सप्ताह वृषभ राशि वाले कुछ परेशान रहेंगे। व्यय ज्यादा होने के chances, meaning you will be spending a lot और अननेसेसरी स्पेंडिंग्स होंगी आपकी, धन व्यय काफी होने के चांसेस हैं और कुछ कानूनी कार्यवाही भी होंगी जो ठीक मोड़ नहीं लाएंगी, जिसके कारण आप खुशी महसूस नहीं करेंगे। थोड़ा सा टेंस समय है स्पेशली सप्ताह के दो तीन दिनों के अंदर। सप्ताह के अंतिम भाग में या आप कहें कि लास्ट वीक में थोड़ा स्वास्थ्य का आपको ध्यान रहना पड़ेगा, क्योंकि स्वास्थ्य ढीला ढाला रहेगा और स्पेशली आप प्रेम संबंधों में पर ऊंचाई स्थापित कर सकते हैं, यानी कि प्रेम संबंध सुधरने वाले हैं आपके और अच्छा तालमेल आप बिठाएंगे अपने परिवार वालों से, आपको अपने परिवार वालों से सपोर्ट मिल सकता है। और जो स्टूडेंट्स हैं, जो उनका लास्ट वीक आ रहा है, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। जो संघर्ष वो कर रहे होंगे सप्ताह की शुरुआत में, वो एंड होने वाला है, यानी कि आपको विजय प्राप्त होगी और आप और आगे के स्तर पे बढ़ेंगे, इसलिए कड़ी मेहनत करना ना छोड़ें। वृषभ राशि का लकी कलर इस सप्ताह आ रहा है पिंक। और अब हम देखते हैं कि एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन दे रहे हैं, स्पेशली वृषभ राशि के लिए क्या सजेशन है इस सप्ताह। तो निकालते हैं card. That is a self employment card. The angel cards are saying कि आप तो बॉर्न एंटरप्रेन्योर हैं, मीनिंग आपके अंदर ऐसी क्वालिटीज है कि आप ऊंचाइयों तक जा सकते हैं, इसलिए कड़ी मेहनत बिल्कुल करना ना छोड़ें और अगर कोई संघर्ष भी आ रहा है तो दुखी ना हो या गिव अप ना करें, क्योंकि आपको सराउंड कर रही है मैजिकल अपॉर्चुनिटी, यानी कि भगवान आपका पूरा साथ दे रहे हैं, प्रकृति आपका पूरा साथ दे रही है। और हम बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। इस सप्ताह उनके लिए क्या रंग लाने वाला है, जरा देखते हैं। मिथुन राशियों के लिए ये सप्ताह काफी खुशी देने वाला है, यानी कि लाभप्रद भी है और आप प्रसन्नचित्त भी रहेंगे, क्योंकि अगर जो व्यापारी हैं उनको बहुत अच्छा कोई लाभ मिल सकता है या जो वो सोच रहे हैं उनके लिए वो चीज सक्षम हो सकती है। और साथ ही आप एक अच्छा कारोबार चलाने के काफी योग रहेंगे, काफी फिट रहेंगे, मेंटली फिट बहुत रहेंगे आप, जिसके कारण आपके अच्छे विचार आएंगे, आप अच्छे डिसीजंस ले सकेंगे, तो आप अच्छा काफी फील करेंगे। यानी कि इस सप्ताह के तीन चार दिनों में आप काफी प्रसन्नचित्त रहेंगे, स्पेशली अपने डिसीजंस को लेके। साथ ही घर गृहस्थी में भी बहुत प्रेम बना रहेगा, वो भी आपके लिए बहुत सपोर्टिव रहेंगे, स्पेशली बच्चे और आपकी पत्नी या फिर आपके पति बहुत सपोर्टिव रहेंगे आपके लिए। और धार्मिक कार्य भी आपके या फिर किसी धार्मिक स्थान में आपको जाना पड़ सकता है और धार्मिक कार्यों में बहुत रुचि बढ़ने वाली है आपकी। और स्पेशली आप अपने कार्यों में बहुत सफल रहेंगे। तो यही मैं आपको बता रही हूँ कि इस सप्ताह मिथुन राशियों के लिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि वो प्रसन्नचित भी रहने वाले हैं और साथ ही साथ फैमिली का सपोर्ट भी मिलने वाला है और साथ ही साथ सफलता भी मिलने वाली है। इसलिए आप कोई भी अपॉर्चुनिटी को ना छोड़ें और मजबूती से आगे बढ़ते रहें। इस सप्ताह पर आपको थोड़ी शारीरिक पीड़ा हो सकती है। हो सकता है कि काम की भागदौड़ के कारण आप थकान बहुत महसूस करें या फिर आप ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हो तो एनर्जी थोड़ी लो रहेगी, इसलिए आपको अच्छी चीज़ें खानी चाहिए जिसके कारण आप थोड़े एनर्जेटिक रहें। And definitely exercises and meditation आपके लिए बिल्कुल रिकमेंडेड है। साथ ही इस सप्ताह आप जो स्पेशली अंतिम दिन है, कोई आपका आ, मित्र, पुराना मित्र आपको एक सरप्राइज विजिट दे सकता है या फिर आपके घर में गेस्ट आ सकते हैं और आप काफ़ी प्रसन्नचित रहेंगे। तो ये सप्ताह आपके लिए काफ़ी अच्छा जाने वाला है और आपका इस सप्ताह का लकी कलर आ रहा है पर्पल। एंड स्पेशली अब हम ये देखते हैं कि आपका सजेशन कार्ड क्या कह रहा है। जो एंजल कार्ड है वो सजेशन कार्ड्स होते हैं, तो देखते हैं कि ये सप्ताह आपको क्या सजेशन कार्ड दे रहा है एंजल कार्ड्स। ये सप्ताह बता रहा है कि आपको बहुत पॉजिटिव रहना चाहिए, यानी कि वॉच your thoughts. आप बिल्कुल भी डरे ना। ये बता रहा है कि डर का या नेगेटिव थिंकिंग बिल्कुल भी ना लाएं, क्योंकि जब अच्छे ग्रह चलते हैं कई बार आदमी इनसिक्योर हो जाता है कि जब एक साथ खुशियां मिलती हैं कि इनसिक्योर हो जाता है कि हमारे साथ ठीक चलेगा कि नहीं चलेगा, या फिर जो हम रिस्क ले रहे हैं, डिसीजंस ले रहे हैं, वो हम डाउटफुल या इनसिक्योर हो जाते हैं थोड़े। तो ये सप्ताह आपके लिए बता रहा है कि इंपॉर्टेंट डिसीजन कि आप पॉजिटिव ही रहें एंड आप जो डिजायर करना चाहते हैं सिर्फ उसी के बारे में सोचिए, because तभी लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपके लिए काम देगा। और अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। इस सप्ताह आप आजीविका के साधनों को और बढ़ाने के लिए काफी प्रयास करेंगे और काफी मेहनत भी करेंगे। स्पेशली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई भी व्यापार जो कर रहे हैं उनके लिए ये सप्ताह अच्छा जाने वाला है। पर संघर्ष है, स्ट्रगल्स हैं, पर विजय आपको प्राप्त होगी, यानी कि जो आपके प्रयास हैं वो सफल रहेंगे आपके लिए। पर इस सप्ताह आपको थोड़े प्रिकॉशंस भी लेने पड़ेंगे, स्पेशली मनी स्पेंडिंग में, क्योंकि इस सप्ताह धन व्यय बहुत दिखा रहा है, अननेसेसरी स्पेंडिंग रहेंगी। तो इस सप्ताह और ये भी दिखा रहा है कि थोड़ा शारीरिक कष्ट हो सकता है, स्पेशली सिर दर्द या फिर थकान या फिर कुछ पीठ की प्रॉब्लम हो सकती है, स्पाइनल रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, और तो इसलिए आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान देना होगा। और स्पेशली कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं जो आपको समझ में नहीं आएंगी। अपने ही पर्सनल रिलेशंस आप खुद भी स्पॉइल कर सकते हैं अपने क्रोध के कारण, या फिर जैसे कई बार टेकन फॉर ग्रांटेड हम ले लेते हैं लोगों को, उसके कारण कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो इसका आपको काफी ध्यान रखना पड़ेगा इस सप्ताह। पर इस सप्ताह के अंतिम दिनों में आपके लिए गुड न्यूज है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं और उन अपॉर्चुनिटीज को आप पूरा करेंगे भी, यानी कि आप छोड़ेंगे नहीं उन अपॉर्चुनिटीज को, जिसके कारण आप प्रसन्न रहने वाले हैं। यानी कि एक ऐसी अपॉर्चुनिटी आएगी जो आपको बहुत प्रसन्न रखेगी और साथ ही साथ आप बहुत एनर्जेटिक भी महसूस करने लगेंगे। इस सप्ताह के अंतिम दिनों में कुछ कानूनी कार्रवाई हो सकती है, स्पेशली प्रॉपर्टी रिलेटेड मैटर्स को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं या फिर वो पूरी नहीं हो, हो पाएंगी आप जो सोच रहे हैं। और कुछ भाई बहनों से भी संबंध कुछ थोड़े से अनबन में रहेंगे, यानी कि कुछ ज़्यादा ठीक नहीं रहेंगे, तालमेल नहीं बैठेगा, तो जिसके कारण आप थोड़ा सप्ताह के अंतिम दिनों में स्पेशली भाई बहनों के कारण आप परेशान रह सकते हैं। कर्क राशि के लिए जो लकी कलर आ रहा है इस सप्ताह का वो आ रहा है येलो। येलो आपको काफी एनर्जेटिक रखेगा और काफी चेयरफुल रखेगा। और अब हम देखते हैं एंजल कार्ड आपके लिए क्या सजेशन ला रहे हैं। सो, कर्क राशि के एंजल कार्ड्स हैं, जरा देखते हैं। Make a wish, that is a very very good card. Meaning ये कार्ड एक ऐसा एंजल कार्ड है कि आप इस सप्ताह जो विश करेंगे और अगर आप यूनिवर्स से कनेक्टेड होके विश करेंगे, यानी कि अपना संपूर्ण एनर्जी को यूनिवर्स की एनर्जी से आप एक कर देंगे, तो आपके लिए एक मैजिकल मोमेंट क्रिएट होगा जो आपकी इच्छा को पूरी करेगा। मैं आपको ये भी बता रही थी कि एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आने वाली है आपके, तो जस्ट मेक अ विश कि ये अपॉर्चुनिटी आपको बहुत सफलता लाए आने वाले दिनों में। और अब बारी आती है सिंह राशि वालों की। इस सप्ताह आपका सेल्फ रिस्पेक्ट बिल्कुल और सेल्फ एस्टीम बिल्कुल हाईएस्ट पीक पे होगा। सामाजिक प्रतिष्ठा आपको मिलेगी, कुछ अवार्ड्स आपको मिल सकते हैं, ज्ञान विज्ञान के क्षेत्रों में आप ऊंचाई हासिल करेंगे, यानी कि intellectual, philosophy, spirituality, all these are very good for you. They, all these uh, fields are very good for you uh, to gain uh, respect and also to do something better in life. और इस सप्ताह जो सिंह राशि वाले हैं, स्पेशली जो पेरेंट्स हैं, माता पिता हैं, उनके लिए गुड न्यूज है। जो इतने दिनों से अपने लड़की या लड़के के लिए, पुत्र पुत्री के लिए मैरिज प्रपोजल ढूंढ रहे थे बढ़िया, तो इस सप्ताह हो सकता है कि आपको इसमें सफलता प्राप्त हो, यानी कि आपकी लड़की के हाथ पीले हो सकते हैं और या फिर पुत्र का विवाह होने के काफी योग बन रहे हैं। एंड स्पेशली मैं एक और बात बताना चाहती हूँ जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, यानी कि स्पोर्ट्स फील्ड से रिलेटेड हैं, स्पोर्ट्समैन विमेन हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया टाइम है ये, स्पेशली ये सप्ताह उनको बहुत सफलता मिलने वाली है, इसलिए कड़ी मेहनत करते रहें, never give up, never quit. And specially विदेश यात्रा के भी योग बन रहे हैं। स्पेशली इस सप्ताह के शुरुआत में ही आपको ये गुड न्यूज़ बन मिल सकती है, या फिर जो व्यापारी हैं कुछ व्यापार के सिलसिले में उन्हें विदेश यात्रा संभव है, यानी कि उनको विदेश से काफी लाभ मिल सकता है अगर वो विदेश यात्रा करें। साथ ही धन निवेश के मामलों में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, लाभप्रद रहेगा निवेश आपके लिए, कोई पुराना निवेश आपके लिए लाभप्रद रह सकता है, या फिर आप कोई एक नया निवेश करेंगे जो आगे चलकर आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। पर प्रेम संबंधों में कुछ उलझन है तो इसका जरूर आप ध्यान रखें। और आपका लकी कलर आ रहा है गोल्डन, यानी कि सुनहरा रंग आपके लिए बहुत लाभप्रद साबित हो सकता है और साथ ही साथ आपके लिए धन ला सकता है। और अब हम देखते हैं कि आपके एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन दे रहे हैं इस सप्ताह के लिए। This is card, angel card, worthiness, यानी कि know that you deserve to receive good in all ways, यानी कि अपने ऊपर पूरा विश्वास रखें, आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस आपको आगे लेकर जाएगा। कभी भी अपने लिए नेगेटिव ना सोचें और आगे बढ़ते रहें, पीछे ना देखें। और अब हम बात करते हैं कन्या राशि वालों की। देखते हैं ये सप्ताह आपके लिए क्या रंग लाता है। इस सप्ताह आप काफी बढ़िया महसूस करने वाले हैं, स्पेशली फिजिकली फिट रहने वाले हैं और obviously if you are physically fit then you are very mentally recharged, यानी कि आपकी तंदुरुस्ती बनी रहेगी, आपका स्वास्थ्य काफी बढ़िया रहेगा और पहले से आप ज्यादा अच्छा महसूस करेंगे और अपने कामों को ज्यादा अच्छी तरह से कर पाएंगे। साथ ही व्यवसाय के क्षेत्रों में बढ़त मिलेगी आपको और आपका मन बहुत प्रसन्न रहने वाला है, यानी कि एनर्जेटिक रहेंगे और फिजिकली फिट भी रहेंगे एंड अट्रैक्टिव भी रहेंगे। गृह गृहस्थी में भी काफी बढ़िया रहेगा आपके लिए, आ, काफी सपोर्ट आपको मिलेगा अपनी फैमिली से और काफी मन भी आपका लगा रहेगा। आपकी आ, अच्छी इवनिंग आउट्स हो सकती हैं, अपने पूरी फैमिली को लेके गेट टुगेदर्स भी हो सकती हैं, जिसके कारण आप काफी खुशी महसूस करेंगे। यानी कि इस सप्ताह आप काफी सोशल रहने वाले हैं और साथ ही साथ आपको एक गुड न्यूज मिल सकती है विदेश से, या फिर अगर आपने कोई पुराना इन्वेस्टमेंट किया है या अभी ही कोई हाल ही में इन्वेस्टमेंट किया है, वो आपको लाभ देके जाएगा। और अगर कोई प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट चल रही है तो वो सॉल्व हो जाएगी। तो ये सप्ताह यानी कि आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है, इसलिए आप अपने आप को बिल्कुल एनर्जेटिक रखिए, उसके लिए प्रिपेयर्ड रहिए। और ये सप्ताह आपका लकी कलर आ रहा है क्रीम। और अब हम देखते हैं कि एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन देते हैं। वैसे ये सप्ताह तो आपके लिए काफी बढ़िया है ही, देखते हैं कि आपको ये सजेशंस लेके और भी आप क्या बढ़िया कर सकते हैं।
I think so इस सप्ताह आपका कार्ड आ रहा है प्रोटेक्शन, यानी कि आपको अपना, अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट रखना पड़ेगा। आ, हो सकता है कि इस सप्ताह आप बहुत नज़रों में हो लोगों के, इसलिए थोड़ा सा आप अगर डाउन टू अर्थ रहें तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। क्योंकि कई बार अगर हम थोड़े से ईगोइस्टिक हो जाते हैं और हमारे काम पूरे होने लगते हैं, थोड़ा हमें घमंड आ जाता है या एटीट्यूड आ जाता है, वो भी ठीक नहीं होता। इसलिए कई बार हमें अगर हमारे काम अच्छे हो रहे हैं या खूब खुशी हो रही है हमें, तो ज़्यादा ना दिखाएं उन खुशी को और थोड़ा सा डाउन टू अर्थ रहें। और अब बारी आती है तुला राशि वालों की। देखते हैं ये सप्ताह उनके लिए क्या भंडार ला रहा है। इस सप्ताह तुला राशि वालों के लिए उच्च शिक्षा और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफी अच्छी सफलता है, यानी कि स्टूडेंट्स हैं या फिर जो व्यापार कर रहे हैं टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, उन्हें सफलता प्राप्त होगी। और साथ ही अगर आप कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं, स्पेशली किसी जॉब के लिए इंटरव्यू आप देने जा रहे हैं, तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी। परिवार से भी आपको सपोर्ट मिलेगा, स्पेशली अपनी मदर से बहुत आपको सपोर्ट मिलने वाला है। पर मदर की थोड़ी सी तबीयत यानी कि स्वास्थ्य थोड़ा ढीला रहेगा, तो उनके साथ समय बिताना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इसलिए अपनी मदर को ना बिल्कुल भूलें, क्योंकि first is mother and then everything. इसलिए सबसे पहले अपनी मदर के साथ क्वालिटी टाइम जरूर बिताएं। साथ ही धार्मिक कार्यों को करने के लिए आप काफी उत्साहित रहेंगे और स्पेशली आपके जो बच्चे हैं उनसे आपको कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है। हो सकता है वो कोई अवार्ड लाएं या फिर अपने अच्छे मार्क्स दिखाकर आपको बहुत प्रसन्न रखें। You will be really blessed with your children and you will really feel proud with your children. इस सप्ताह जो घर बनाने की सोच रहे हैं या फिर कोई प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं घर बनवाने के लिए, तो आपको काफी सफलता मिलने वाली है। यानी जल्दी ही आपके ड्रीम्स पूरे होने वाले हैं, ड्रीम कम ट्रू होने वाले हैं, एक बढ़िया सा घर आपके सामने जल्दी आने वाला है। साथ ही प्रेम संबंध काफी अनुकूल रहेंगे और अच्छे रिजल्ट्स के कारण आपका मन बहुत प्रसन्न रहने वाला है। और आपका लकी कलर आ रहा है येलो। और स्पेशली अब हम देखते हैं कि एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन देने वाले हैं। एंजल कार्ड्स ये कह रहे हैं म्यूजिक फॉर मैनिफेस्टिंग, यानी कि अगर आपको कुछ अच्छी सफलता प्राप्त करनी है किसी भी क्षेत्र में, तो आपको स्ट्रेस फ्री होना पड़ेगा, यानी कि शांत दिमाग से सोचना पड़ेगा, डिसीजंस लेने पड़ेगा, हड़बड़ी में नहीं लेने चाहिए आपको डिसीजंस। इसलिए अगर कभी आप स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं तो म्यूजिक चलाइए या फिर कोई गेम खेलिए जिसके कारण आपका स्ट्रेस खत्म हो जाए, और देखिएगा उसके बाद क्या अच्छे विचार आएंगे जिसके कारण आपको सफलता मिल सकती है।
और हम बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की, यानी कि स्कॉर्पियंस की। इस सप्ताह टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आप काफी लाभ पा सकते हैं या फिर कुछ एक नई अपॉर्चुनिटी आपके सामने आएगी या कोई एक नया इन्वेंशन आपके सामने आएगा जो आपके लिए बहुत बढ़िया साबित होने वाला है, यानी कि अच्छा अवसर आपको मिलने वाला है, अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है और साथ-साथ वो आपको लाभ भी देगा। और जो स्पोर्ट्समैन है, एक कड़े मुकाबले के लिए तैयार हो जाइए, काफी संघर्ष है आपको, इसलिए आपको बहुत अच्छी प्रिपरेशंस करनी होगी। और जो व्यापारी हैं यानी कि बिजनेसमैन हैं, उनके लिए भी काफी भागदौड़ लिखी हुई है, पर ज्यादा काम नहीं बन पाएंगे, स्ट्रेस ज्यादा रहेंगे और भागदौड़ भी बहुत रहेगी। और स्पेशली इन दिनों आपकी सेहत भी आपका साथ नहीं देगी, यानी कि आप अपने शरीर से भी परेशान रह सकते हैं, कुछ थकान महसूस कर सकते हैं, स्पेशली सिर का दर्द और दांतों का दर्द का योग है, इसलिए थोड़ा खान पान पे आपको ध्यान देने की बहुत जरूरत है। सो, इस सप्ताह काफी आपको संयम बनाने की जरूरत है और हर चीज को पेशेंटली डील करने की जरूरत पड़ेगी। साथ ही संतान से भी इतना सुख आपको प्राप्त नहीं होगा। हो सकता है कि आपके संतान में से कोई एक संतान थोड़ा सा आपको परेशान करे या जो आपने एक्सपेक्टेशंस की हैं उनसे वो पूरी ना हो, इसलिए I think so expect less, you will be more happy. साथ ही इस सप्ताह आपके लिए जो लकी कलर आ रहा है वो आ रहा है ग्रीन। और अब हम देखते हैं एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन दे रहे हैं। एंजल कार्ड्स कह रहे हैं आप बिल्कुल भी घबराए नहीं, अ न्यू डॉन का कार्ड आया है आपका, यानी कि संघर्ष काफी रहेगा, स्ट्रेस रहेगा, पर उससे घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि आगे जो आपको अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली हैं और जो एक्सपीरियंसेस मिलने वाले हैं वो आपके लिए एक ब्लेसेड चेंज लाने वाले हैं लाइफ में। इसलिए आपको जो स्ट्रेस महसूस हो रहा है वो आप उससे डरिए मत, क्योंकि आगे आपके लिए काफी अच्छा है। A new dawn is waiting for you. और अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों की। इस सप्ताह आप काफी गहन विचारों में डूबे रहेंगे, किसी भी क्षेत्र को लेके, कोई भी फील्ड में है आप, पर आप बहुत कुछ सोचेंगे, काफी विचार आपके मन में आएंगे और फिर भी आप अपने कॉन्फिडेंस को लूज ना करिए, मतलब आत्मनिर्भरता को बढ़ाने की कोशिशों में आप लगे रहिए। पर स्वास्थ्य आपका काफी साथ देगा, मतलब स्वास्थ्य आपका सुखद रहेगा और सुंदर रहेगा, तो इसलिए आपका मन प्रसन्न रहेगा। विचार बहुत आएंगे पर फिर भी आपका मन प्रसन्न रहने वाला है। इस सप्ताह के अंतिम दिनों में व्यापार से आपको काफी लाभ मिल सकता है या किसी निवेश से आपको लाभ मिल सकता है या किसी मित्र से आपको लाभ मिल सकता है। और साथ ही जो सप्ताह के अंतिम दिनों में ये बता रहा है कि स्वास्थ्य थोड़ा सा गड़बड़ रहेगा, स्पेशली घुटनों में दर्द होने की प्रॉब्लम्स दिख रही हैं, तो ध्यान रखें कि लाइक अपना वजन ज़्यादा ना बढ़ाएं या फिर ज़्यादा जैसे कई बार एक्सरसाइजेज हम कर लेते हैं या अपना ध्यान नहीं रखते हैं या पोस्चर हमारा सही नहीं रहता तो कई बार हमें ये प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो इस सप्ताह आपको अंतिम दिनों में स्पेशली अपने स्पेशली पोस्चर का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। और सप्ताह के अंत में कुछ आप धर्म या परोपकार का काम करेंगे तो उसमें भी रुकावटें हैं या फिर किसी यात्रा में भी रुकावट आ सकती है। जो आपने यात्रा सोची है हो सकता है वो ना हो, तो आप थोड़ा सा नेगेटिव फील करेंगे। और स्पेशली पर आपके जो संतान है या आपके जो वाइफ या हस्बैंड स्पाउस हैं आपके, वो आपको कोई गुड न्यूज़ दे सकते हैं जिसके कारण आप काफ़ी बढ़िया महसूस करेंगे सप्ताह के अंत में। Though there will be problems of health but still you will be more happier when listening to your spouse और getting a good news from your children. और आपका लकी कलर आ रहा है ऑरेंज और हम देखते हैं कि एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन देने वाले हैं। एंजल कार्ड्स का ये कार्ड है एक्सप्लोर योर ऑप्शंस। आप ये देख रहे हैं, यानी कि ये तो बहुत सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। एक्सप्लोर योर ऑप्शंस, जो भी पॉसिबिलिटीज आएंगी उनको एक्सप्लोर करें। जो भी आपके सामने अपॉर्चुनिटी है एक्सप्लोर करें, एक्सप्लोर करना बंद मत करिए। आगे बढ़ने का यही तरीका है कि we have to explore ourselves and explore all the opportunities and the possibilities that are coming in front of us. मकर राशि के लिए ये सप्ताह बोल रहा है कि आपको काफी संघर्ष करना पड़ सकता है, यानी कि प्रयास आपके ज्यादा रहेंगे पर लाभ आपको कम मिलेगा। पर घबराइए मत, जो भी ऑथेंटिक एफर्ट्स होते हैं कभी वो फेल नहीं होते, कहीं ना कहीं वो रिजल्ट जरूर देके जाते हैं, इसलिए आप प्रयास में जुटे रहें। साथ ही व्यवसाय के क्षेत्र में कुछ अप्स एंड डाउन्स आ सकते हैं, इसमें भी संघर्ष लिखा हुआ है और पारिवारिक मामलों में भी थोड़ा संघर्ष है। आपको काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड रहना पड़ सकता है, परिवार की उलझनों में आप फंस सकते हैं या फिर किसी से अनबन हो सकती है आपकी, इसलिए बेटर है कि आप एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखें, साथ ही अपनी जो भी भावना है उसे क्लियरली एक्सप्रेस करें। पर सप्ताह के अंतिम दिनों में आपके लिए गुड न्यूज है, सेहत भी काफी बढ़िया रहने वाली है और साथ ही व्यापार के क्षेत्र में आपको अच्छा लाभ मिल सकता है या फिर व्यापार के क्षेत्र में एक्सपेंशन होने की काफी उम्मीद बन रही है। और सप्ताह के अंत में कोई एक इतना इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना पड़ सकता है, चाहे वो स्टूडेंट हो या फिर व्यापार के क्षेत्र से आप जुड़े हुए हैं या जॉब कर रहे हो, तो किसी एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति से आप मिलें जिसकी नॉलेज आपके लिए काफी काम आएगी। So make sure you meet somebody which is very much related to your profession and he can give you a very experienced knowledge about whatever you are stuck in. So इसलिए ये सप्ताह आपके लिए थोड़ा संघर्ष में है, पर ध्यान रखिए संघर्ष अगर हम प्रयास के साथ करते रहेंगे, साथ ही मतलब हम अच्छी कड़ी मेहनत करते रहेंगे, तो जो भी एफर्ट्स हैं, जो वेल इंटेंडेड और ऑथेंटिक एफर्ट्स हैं, कभी वो वेस्ट नहीं जाएंगे। और साथ ही जो आपका लकी कलर आ रहा है इस सप्ताह, वो आ रहा है नेवी ब्लू। और हम देखते हैं कि ये एंजल कार्ड्स आपको क्या सजेशन देने वाले हैं। Yes, these card says what I have said कि आप अपनी कड़ी मेहनत करते रहिए, यानी कि अपने प्रयास करते रहिए, क्योंकि ये प्रयास आपके लिए काफी लाभप्रद साबित होने वाले। It can bring a blessed change in your life. आपको ये पता भी नहीं चलेगा कि कब लाइफ में एक मेजर चेंज आ गया। इसलिए आप अपनी कड़ी मेहनत में जुटे रहें and major life change brings you great blessings. इस सप्ताह आपका सेल्फ रिस्पेक्ट बिल्कुल और सेल्फ एस्टीम बिल्कुल हाईएस्ट पीक पे होगा। सामाजिक प्रतिष्ठा आपको मिलेगी, कुछ अवार्ड्स आपको मिल सकते हैं। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्रों में आप ऊंचाई हासिल करेंगे, यानी कि intellectual, philosophy, spirituality, all these are very good for you. They, all these uh, fields are very good for you uh, to gain uh, respect and also to do something better in life. Angel cards कह रहे हैं आप बिल्कुल भी घबराए नहीं। अ न्यू डॉन का कार्ड आया है आपका, यानी कि संघर्ष काफी रहेगा, स्ट्रेस रहेगा, पर उससे घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि आगे जो आपको अपॉर्चुनिटीज मिलने वाली हैं और जो एक्सपीरियंसेस मिलने वाले हैं वो आपके लिए एक ब्लेसेड चेंज लाने वाले हैं लाइफ में। इसलिए आपको जो स्ट्रेस महसूस हो रहा है वो आप उससे डरिए मत, क्योंकि आगे आपके लिए काफी अच्छा है। A new dawn is waiting for you. Mean राशियों के लिए ये सप्ताह अच्छी सेहत ला रहा है, यानी कि आप जो भी डिसिप्लिन फॉलो कर रहे हैं वो आपके लिए अच्छा रिजल्ट देने वाली है। इसलिए be disciplined and exercise well and eat well. And specially ये सप्ताह आप काफ़ी प्रोफेशनल और एरिस्टोक्रेटिक लोगों से मिलेंगे, हाईली हाई प्रोफाइल के लोगों से मिलेंगे आप, uh, जिसके कारण आपको एक अच्छी नॉलेज मिलेगी, स्पेशली विचारों का आदान प्रदान होगा जो आपके लिए लाभप्रद साबित होगा। व्यापारियों के लिए भी गुड न्यूज़ है, अच्छी आमदनी रहेगी। और साथ ही साथ अगर आप किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, किसी प्रोफेशन में है, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, तो उसमें भी आपको सफलता प्राप्त होगी। संतान से भी आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है, स्पेशली जो लोग अपनी संतान के लिए, जो उनकी विवाह योग संतान है, उनसे उन, आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है, उनको अपना सोलमेट मिल सकता है। और या फिर अगर आप अपने सोलमेट की खोज में हैं तो आपको सोलमेट मिल सकता है, यानी कि प्रेम संबंध आपके बढ़िया रहने वाले हैं और या आपको सच्चे प्रेम की प्राप्ति होने वाली है। साथ ही तकनीक यानी कि टेक्नोलॉजी और साहित्य यानी कि लिटरेचर के क्षेत्र में आपको काफी कामयाबी मिलेगी और विदेश यात्रा के भी योग बन रहे हैं या फिर विदेश से लाभ लिखा हुआ है, यानी कि internationally also you will feel much much opportunities in your life and specially success in your life relating to international relations. सप्ताह के अंत में थोड़ा धन व्यय में यानी कि स्पेंडिंग्स ज्यादा रहेंगी, लग्जूरियस आइटम्स में या फिर इंटरटेनमेंट में आप काफी स्पेंड करने वाले हैं, एक्स्ट्रावेगेंट होने वाले हैं। तो देखते हैं आपका लकी कलर क्या आ रहा है। लकी कलर आपका आ रहा है स्काई ब्लू और साथ ही हम एंजल कार्ड्स को खोलेंगे कि आपको क्या वो सजेशंस देने वाले हैं। तो आपके एंजल कार्ड्स क्या बोलते हैं जरा देखते हैं। एंजल कार्ड्स बोलते हैं pay attention, notice repetitive signs and your inner guidance, यानी कि जो आपकी आत्मा बोल रही है, जो आपकी इनर स्पिरिट बोल रही है, इनर वॉइस बोल रही है, उस पर आप ज्यादा ध्यान दें। वो आपको एक वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन देगी। यानी कि डिसीजंस लेने से पहले please make the inner voice your guide. जो आपके विचार आ रहे हैं, जो अंतर आत्मा आपसे बोलना चाह रही है, उस पर जरा ध्यान दें। तो ये आपने सुना अपनी राशियों का भविष्यफल इस सप्ताह के लिए और हम फिर से मिलेंगे Amar Ujala टीवी पर।